लेकिन कहीं ना कहीं ये भारत पर दबाव बनाने की भी तो कोशिश है अजय, क्योंकि जाहिर है एक तरफ तो भारत को दिखाने की कोशिश चीन कर रहा है कि हम आपके साथ सीमा विवाद सुलझाने की कोशिश में हैं, हम गतिरोध खत्म करने की कोशिश में हैं, और दूसरी तरफ कहीं ना कहीं बैकडोर से भारत पर दबाव बनाने की ये कोशिश।
देखिए, बिल्कुल इसे कहा जा सकता है, क्योंकि जिस तरीके से चीन और भारत के बीच में पिछले कुछ दिनों में बैठकें हुई, उसके बाद जब एलएसी पर पेट्रोलिंग को लेकर सहमति बनी तो ये कहा जा रहा था या सोचा जा रहा था कि शायद अब चीजें बदलेंगी और चीन जो है वो शायद समझ गया होगा। मगर चीन शायद अब ये चीज खाली दिखाना चाहता था, अंदर खाने से चीन को उस चीज का मलाल जरूर होगा जो गलवान में हुआ था। जिस तरीके से भारत ने चीन के तमाम प्रयास जो जमीन को हड़पने के हैं, यहाँ पर इंकर्शन के हैं, उसको रोका है। उसके बाद शायद चीन भी ये नहीं चाहता या चीन को ये पसंद नहीं आ रहा होगा कि भारत जो है उसका कद और बढ़े। तो ऐसे में इस चीज़ की आशंका तो पहले से है। आप देखें जो सहमति बातचीत के दौरान हुई थी पेट्रोलिंग को लेकर एलएसी पर, उसके बीच अगर आप उसके थोड़े पहले समय को देखें तो किस तरीके से सामने आया था कि लद्दाख के दूसरी तरफ जो है चीन ने कई जगह पर सड़क निर्माण कर लिया है, बड़े-बड़े पुल बनाए हैं, सेना के कैंटोनमेंट जो है वहां पे कैंप जो है वो एस्टेब्लिश कर लिए हैं। और उसी बीच जो है वो वार्ता हुई और उसके बाद जब अब प्रधानमंत्री मोदी और शी जिनपिंग की बैठक होने वाली है, मुलाकात होने वाली है, उसी बीच जो है ये होना कि चीन जो है वो अब भूटान में जाकर वहां गांव बसा रहा था और इस चीज का खुलासा होना ये बताता है कि चीन जो है अपनी इंकर्शन की पॉलिसी को नहीं बदलने वाला। चीन जो है अभी भी उसी पर अड़ा हुआ है। बेशक बातचीत का सिलसिला जारी है, मगर चीन पर बहुत ज्यादा भरोसा नहीं किया जा सकता।
लेकिन यही वो डोकलाम जगह है अजय, जहां पर 2017 में इसी जगह को लेकर जो ट्राई जंक्शन माना जाता है भारत, चीन और भूटान का, इसी को लेकर तनाव भी हुआ था, दो महीने तक उस वक्त तनाव हुआ था, हमारे जवान शहीद भी हुए थे। अब उस डोकलाम पर कहीं ना कहीं नजर है। ये भूटान में गांव बसाने का एक मकसद क्या ये है कि हम डोकलाम पर नजर फिर से बनाए रखें और डोकलाम के जरिए जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर है और भारत के अंदर हम फिर से पैठ कर सकें?
देखिए, दरअसल चीन जो है अपनी हरकतें जो कर रहा है, उसके बाद जो भारत ने इस चीज़ को तो भले, भले तरीके से भांप लिया था और इसी वजह से आप देखें तो लद्दाख हो, अरुणाचल प्रदेश का इलाका हो या फिर डोकलाम का ये इलाका, यहाँ पर अपनी तैनाती को हटाया नहीं था, लगा, लगातार वहाँ पर अपनी जो है चौकसी को बनाए रखा था। बेशक चीन जो है अब ये कोशिशें कर रहा है और डोकलाम के बाद जो है वो चीन खासतौर पर डोकलाम देखें या गलवान देखें, उसके बाद चीन को एक चीज़ समझ आ गई थी कि भारत भी चुप नहीं बैठेगा और इसी वजह से आप देखें तो ये मुमकिन है कि इस तरह की कोशिश चीन ने की हो कि जो ऊपरी इलाका भूटान का है, ऐसे इलाके में गांव बनाएं। और ये खाली गांव नहीं बसाए गए हैं, वहां पर सड़क संपर्क को पूरी तरीके से सुनिश्चित किया गया है ताकि समय पर अगर कोई चीन को अगर कोई गड़बड़ी करनी हो तो उसका इस्तेमाल चीन कर सकता है, क्योंकि चीन इसी तरह से अपनी इंकर्शन करता है। पहले वो वहां पर पहुंचता है, फिर सड़क का निर्माण करता है, कम्युनिकेशन को स्टेब्लिश करता है, वो बुनियादी चीजें जो उसकी फौज को वहां चाहिए हो को उनको सुनिश्चित करता है। ऐसे में ये जो गांव बस, बसाए गए हैं, इसमें भी लग रहा है कि शायद आशंका यही है और इस चीज़ को लेकर ज़रूर भारत ने भी तैयारियां की हैं कि अगर चीन कोई ऐसी हरकत करे तो उससे निपटने के लिए यहाँ पर तैयारी की करके रखी जा सके। डोकलाम के 22 गांव जो बनाए गए हैं भूटान के धरती पर चीन ने, वो इंकर्जन करके भूटान बेशक उस पर जो है वो ऑब्जेक्शन करे या ना करे, मगर भारत इस चीज़ को लेकर ज़रूर उठाएगा मुद्दे को, इस वार्ता को कि आखिरकार किस तरीके से चीन जो है वो भारत को डोमिनेट करने का प्रयास कर रहा है, उसके पीछे की मंशा चीन की क्या है।
लेकिन ये पहली कोशिश नहीं है। हाल ही में खबर आई थी कि लद्दाख के पास जो पेंगोंग झील है, पेंगोंग झील के पास चीन ने पूरी की पूरी बस्ती बसा ली है, वो भी सैटेलाइट इमेज से खुलासा हुआ। और कहीं ना कहीं सामरिक दृष्टिकोण से इस तरह की बस्ती बसाई जाती है ताकि हम सैनिक बंकर भी वहां बना सकें। और अब भूटान में ये 22 गांव, 22 गांव बसाने के लिए, किसी नागरिक को बसाने के लिए तो नहीं इस तरह की हरकत की जाती है, कहीं ना कहीं वहां सैनिक बंकर बनाए जाते होंगे। सवाल है कि पता कैसे नहीं चलता है, क्योंकि यहां भी पता लगने में 5 साल का वक्त लग गया। चीन की इन हरकतों का खुलासा होने में इतना वक्त कैसे लग जाता है? जब वो पूरा का पूरा गांव बसा देता है, पूरी की पूरी बस्ती बसा देती है, तब ये खुलासा हो पाता है।
देखिए, दरअसल चीन जो है टेक्नोलॉजी से का इस्तेमाल करता है और शायद यही वजह है कि आ, उस इन इलाकों में जब जब वहाँ पे कुछ डेवलपमेंट करता है तो इमीडिएटली उसका पता नहीं चल पाता है। हालांकि भारत भी कई चीज़ों के लिए अब आ, बेहतर जो है वो स्थिति में पहुँच चुका है और ख़ासतौर पर अगर सैन्य ताकत की बात की जाए तो जो वो चीन पिछले कुछ समय में देख चुका है, तो चीन शायद इसी वजह से इन चीज़ों को छुपाने में कामयाब रहता है और शायद ये तरीका चीन का रहता है कि पहले वहाँ पर जो लोकल लोग हैं उनकी मदद से जो काम करना है वो कर लिया जाए और चीन उसमें शामिल है या चीनी सेना का ये कारनामा है, उसका खुलासा तब होता है जब उनकी अपनी मूवमेंट वहाँ शुरू होती है। जो जानकारी है, ये बाईस जो गाँव बसे हैं, पहले वहाँ पे स्थानीय लोगों को देखा गया और वो भूटान के धरती पर है, तो ऐसे में इस चीज़ की शंका थी कि शायद वो भूटान के लोग ही होंगे, मगर जो सूत्र बता रहे हैं उसके मुताबिक जब ये गांव बसे उसके बाद जब तहकीकात की गई तो ये सामने आया कि चीन जो है इसके पीछे है और ये गांव इंटेंशनली वहाँ बसाए गए हैं, क्योंकि जो इस जगह पर गाँव बने हैं वहाँ से जो भारतीय क्षेत्र है वो नीचे है, डोकलाम का जो इलाका है वो नीचे है और इसी वजह से चीन की तरफ से ये कोशिश की गई होगी कि वहाँ पर अगर वो अपने कैंप बना लेता है आने वाले समय में तो उसमें डोमिनेंस जो है वो चीन की हो जाती है। और दूसरी अहम चीज़ आपको बताऊं कि यहाँ पर सड़क संपर्क को रिस्टोर करना पूरी तरीके से, वहाँ पर बाकी चीज़ों की कम्युनिकेशन और जो पानी चीज़ें हैं या बेसिक एमिनिटीज़ हैं उनका वहाँ पर इंश्योर करना, ये दर्शाता है कि कहीं ना कहीं चीन की मंशा जो है वो इसके पीछे कुछ और होगी। यकीनन आपने जो कंसर्न उठाया है कि पाँच साल लग गए इस चीज़ को लेकर, लद्दाख में जब पेंगोंग के दूसरी तरफ उसने कैंप बनाना शुरू किए, वहाँ का जब खुलासा हुआ उसमें समय लग गया, मगर जो अंडरग्राउंड बंकर्स और तमाम टनल्स बनाकर चीन इस तरह की चीज़ें बनाता है, अपने आप को इस्टेब्लिश करता है अपनी फोर्स के लिए, वहाँ पर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके और तमाम चीज़ों का इस्तेमाल करके चीन जो है वो शायद छुपाने में कामयाब होता है। मगर समय पर जब ये चीज़ें जानकारी आ जाती है तो भारत भी उसके हिसाब से अपने इलाके में, अपने क्षेत्र में अपनी किलेबंदी जो है वो पूरे तरीके से सुनिश्चित कर रहा होता है, ये भी साफ है।
तो इस तरह के खुलासे जब होते हैं उसके बाद कूटनीतिक तौर पर क्या रुख रहता है? खासतौर पर आज बड़ा महत्वपूर्ण दिन है जब चीनी राष्ट्रपति से द्विपक्षीय बातचीत होगी इतने लंबे अरसे बाद, तो क्या जो इस बातचीत में क्या ये तमाम मुद्दे उठाए जा सकते हैं?
देखिए, जहाँ तक आज की बैठक का सवाल है, चीन के राष्ट्रपति और भारत के प्रधानमंत्री के बीच में जो बैठक होने वाली है, इसमें जो अहम चर्चा होगी वो कहीं ना कहीं दोनों देशों के बीच बेहतर ताल्लुकात को लेकर, ट्रेड को लेकर और दोनों तरफ से जो है वो शांति बनाई रखे जा सके, उन चीज़ों को लेकर जो है वो बात हो सकती है। क्योंकि इस बातचीत से ठीक पहले एलएसी विवाद पर जो है एक फैसला हुआ कि पेट्रोलिंग एक इलाके में करने दी जाएगी, एलएसी पर लद्दाख में दोनों तो सेनाएं करेंगी, पहले पीछे हटेंगे और उसके बाद पेट्रोलिंग एरिया जो है वो तय हो जाएगा। तो ये कहीं ना कहीं एक इंडिकेशन है कि ज़रूर एलएसी विवाद को लेकर भी चर्चा हो सकती है, क्योंकि बॉर्डर को लेकर चीन और भारत के बीच, बीच में आज नहीं बल्कि लंबे समय से विवाद बना हुआ है और इस विवाद का अंत करना है और दोनों देश अगर बेहतर तरीके से आगे बढ़ पाएँ तो उसके लिए ज़रूरी भी हो जाता है। अब देखना होगा कि किस लेवल पर क्या चीज़ों में चर्चा होता है, मगर एक चीज़ बड़ी साफ है कि दोनों देशों के बीच चीन को एक चीज़ समझ आती है कि जिस तरीके से भारत में चीन के प्रोडक्ट और चीन से चीन निर्मित चीज़ें जो इस्तेमाल होती हैं उसका इस्तेमाल अगर भारत बंद कर दे तो चीन की इकॉनमी हिल जाती है।
जी।
तो यकीनन मुझे लगता है कि इस चीज़ को काफ़ी मद्देनज़र जो है वो रखा जाएगा और चीन को भी ये समझ आ गया है कि जिस तरीके से अब आ, भारत एक आ, उभरती हुई ताकत बन रहा है, जिस तरीके से भारत तरक्की कर रहा है, तो चीन भारत को अगर इग्नोर करने की कोशिश करेगा तो इसका सीधा खामियाजा चीन को भुगतना पड़ सकता है।
हम्म। ठीक है, बहुत शुक्रिया अजय तमाम जानकारी के लिए और चर्चा के लिए। चीन जरूर विस्तारवादी नीति अपनाता है और समय-समय पर इस तरह की कोशिशों करता है, लेकिन भारत भी इन कोशिशों का मुंहतोड़ जवाब देता रहा है।